मैं सुमन चोहार मजदूर बाणी देख रहे सभी दर्शकों का हार्दिक सुभागत करती हूं गाम जोहरण नाली से एटेश वर्ष की महिला अपने दो बच्चों को छोड़ कर घर से लापता हो गई है लापता महिला के पती विनोद कुमार कुत्तर ग्यान चंद निवासी गाम जोहरण नाली ने पुलिस को बताया के दिनाख 6.11.2023 को मेरी पतनी बिना बताए घर से चली गई है मैंने उसकी सब जगे तरास की मगर उसका कोई अतापता नहीं चला मेरी पतनी का कद पांच फुट है और रंग के हुआ है मेरी पतनी ने पैरों में चपल पीले रंग की पजामी और हरई रंग का कुर्टा पैना हुआ है मेरी पतनी घर से निकलते वक्त 6,000 रुपे नगद और सोने चांदी के जेवरात अपने सभी जरूरी कागजस साथ लेकर गई है लापता महिला के पती का कहना है कि मेरे बच्चों को कारों रोकर बुरा हार हो रहा है सदर थाना सिर्शा की पुलिस ने इस सवंद में IPC की धारा 346 के तहत मुकदमा दर्ज करके आगे की छान बिन सुरू कर दी है अगर आप हमें फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को फोलो करें अगर आप हमें यूटूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कोमेंट करकी जुरूर बताएं और वीडियो को सेर और लाइक करना ना भूले